Hello students, welcome back to your own channel Yasir Ali classes. जैसे कि आपको पता है हमने एक सीरीज स्टार्ट की बेटा class 12 के लिए, जो class 12 के लिए तो हेल्पफुल रहेगी रहेगी। ओके, जो भी आप एंट्रेंस एग्जाम देंगे बीकॉम के लिए उसमें भी आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी। सो स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है कि हम पार्ट 1 ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और वो अपलोडेड है already. Okay, so now come to the next topic that is partnership deed. और जैसे कि आपको बताया गया था स्टूडेंट्स कि आपको बहुत शॉर्ट वीडियोस मिलेंगी। आई होप आपको पहला पार्ट बहुत अच्छा लगा हो and you really enjoyed. Okay, so meaning of partnership deed की बात करेंगे कि जी partnership deed क्या होता है। बेटा पहले बात कर लेते हैं डीड। डीड का मतलब क्या होता है? डीड मींस डॉक्यूमेंट। डीड का मतलब क्या होता है students? Deed means document. Okay, deed का मतलब क्या होता है? डॉक्यूमेंट। अब डॉक्यूमेंट का मतलब क्या बेटा? अगर मैं आपसे बात करूं, अगर मैं आपसे ये कहूं कि भाई हमने लास्ट क्लास में ये देखा था कि partners के बीच में क्या होगा, एक एग्रीमेंट होगा। एंड एग्रीमेंट बेटा it may be oral और इन अ रिटन फॉर्म, यानी कि जो एग्रीमेंट है वो ओरल भी हो सकता है, यानी कि मौखिक भी हो सकता है और लिखित भी हो सकता है, ओरल और रिटन हो सकता है। बट जहां पर अगर डीड टर्म आ जाए तो डीड का मतलब क्या हो गया? डीड मींस डॉक्यूमेंट, यानी कि डॉक्यूमेंट की बात, here we are talking about written agreement. यहां पर हम किसकी बात करें बेटा? रिटन एग्रीमेंट की बात करें। तो वो एग्रीमेंट जो रिटन फॉर्म में होगा, partners के बीच में जो भी एग्रीमेंट रिटन फॉर्म में होगा, उस एग्रीमेंट को हम क्या बोलेंगे बेटा? partnership deed का नाम देंगे। क्या देंगे? Partnership deed. ओके, अब जैसे मैं आपसे सवाल पूछूं, what is the true test of partnership? भाई आपको ये कैसे पता चलेगा कि partnership बिल्कुल ट्रू है, यानी कि ट्रू टेस्ट ऑफ partnership कैसे पता चलेगा कि भाई what is the true test of partnership, कि partnership का ट्रू टेस्ट क्या है? तो बेटा दैट इज म्यूचुअल एग्रीमेंट, यानी कि म्यूचुअल एजेंसी, कि partners म्यूचुअली क्या होने चाहिए, एग्रीड होने चाहिए। partners के बीच में क्या होना चाहिए बेटा? आपसी सहमति का होना जरूरी है, तभी हम कह सकते हैं कि partnership partners के बीच में क्या है, बिल्कुल सही है। तो आइए मीनिंग देखते हैं बेटा partnership deed का, कि partnership deed का क्या मीनिंग है। Okay, meaning of partnership deed देखते हैं कि जी partnership deed का क्या मीनिंग है। ठीक है बेटा, अभी अभी मैंने आपसे डिस्कस करा तो partnership deed is the written agreement, तो यही बताया बेटा partnership deed क्या एक रिटन एग्रीमेंट है बिटवीन partners, किसके बीच में? partners के बीच में। And it is also known as articles of partnership, यानी कि it is also known as, ये also known as, okay, also known as, तो यानी कि बेटा इस partnership deed को हम किस नाम से और जानते हैं? आर्टिकल्स ऑफ partnership के नाम से और जानते हैं। क्लास 11th में बेटा आप लोगों ने पढ़ा होगा टाइप्स ऑफ बिजनेस के बारे में, क्या क्या पढ़ा, partnership, sole proprietorship, joint stock companies. तो जो जॉइंट स्टॉक कंपनीज होती थी तो उसमें क्या होता है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन होते हैं। ऐसे ही बेटा यहां पर partners के बीच में जो रिटन एग्रीमेंट होता है उसको partnership deed बोलते हैं। और इसका एक और नाम है, ये भी ध्यान रखना, कौन सा? Articles of partnership, articles of partnership. ठीक है, तो ये partners के बीच में क्या होता है, एक रिटन एग्रीमेंट होता है जिसमें सारे partners क्या करते हैं, एग्री करते हैं। This agreement contains all the terms and conditions agreed between the partners. बेटा इसके अंदर क्या क्या गिवन होगा, सारी की सारी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी जिस पर सारे partner क्या करेंगे बेटा, एग्री करेंगे। इसमें सारे partner क्या करेंगे, एग्री करेंगे। यानी कि ये partners के बीच में बेटा रिटन एग्रीमेंट है जिसके बीच में बेटा सारे partners क्या करते हैं, एग्री करते हैं। सारे partners क्या करेंगे, एग्री करेंगे। ओके, लिखित फॉर्म में बेटा सारे partners उस partnership deed को क्या करेंगे, साइन करेंगे। क्या करेंगे? अपने पूरे होशो हवास में, यानी कि वो अपने होशो हवास में क्या करेंगे बेटा, उस partnership deed को जितने भी टर्म्स एंड कंडीशंस है फर्स्ट रीड, पहले उसे रीड करेंगे। रीड करने के बाद बेटा उस पर क्या कर देंगे, सब लोग साइन कर देंगे, ताकि ये कहे जाएगा कि सबकी सहमति से partnership deed यानी कि ये एग्रीमेंट बनाया गया है। ओके, लिखा है this agreement contains all the terms and conditions agreed between the partners. क्या क्या होता है इसके अंदर? राइट्स, यानी कि partners के क्या क्या अधिकार हैं, यानी कि firm के रिगार्डिंग partners के क्या क्या अधिकार हैं। ओके, क्या क्या उसकी Duties हैं, क्या क्या उसके कर्तव्य हैं, क्या क्या उसकी Duties हैं, क्या क्या उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं यानी कि लाइबिलिटीज हैं of all the partners are stated in the partnership deed, यानी कि इस partnership deed में partners के राइट्स क्या हैं, उसकी Duties क्या हैं, उसकी लाइबिलिटीज क्या हैं, ये सारी चीजें मेंशन होती हैं एक रिटन एग्रीमेंट में। और उस रिटन एग्रीमेंट को हमने क्या नाम दिया? partnership deed, और it is also known as articles of partnership. Okay, अब क्या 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 चीजें इसके अंदर होती है, हमने पढ़ा ना कंटेंट्स। अब इसके कंटेंट क्या क्या होंगे, क्या क्या चीजें बेटा इसके अंदर गिवन होती है। सबसे पहले क्या होगा बेटा, नेम ऑफ द firm, यानी कि जो firm है, जो partnership firm है, उसका नाम क्या है। ओके भाई, जो भी कोई भी बिजनेस है उसका कोई ना कोई क्या होता है, एक नाम होता है, यानी कि हर बिजनेस की एक अपनी आइडेंटिटी होती है, हर बिजनेस की एक अपनी अलग पहचान होती है। क्योंकि क्लास 11 में कॉन्सेप्ट सीखा था बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, यानी कि क्या होगा, हर बिजनेस का एक नाम होगा कोई ना कोई, ठीक है। ओके, उसके बाद क्या होगा, name and addresses of all the partners, यानी कि जो भी partner है उनका नेम क्या है और उनका एड्रेस क्या है, वो सारी वो सारी इंफॉर्मेशन उस पर्टिकुलर डीड के अंदर गिवन होगी। Date of commencement of partnership, यानी कि किस डेट में आपका बिजनेस स्टार्ट हो रहा है, यानी कि partnership कमेंस हो रही है, स्टार्ट हुई है। ओके, कमेंसमेंट का मतलब स्टार्ट होना। अमाउंट ऑफ कैपिटल कंट्रीब्यूटेड और कंट्रीब्यूटेड बाय ईच partner, यानी कि बेटा किस किस partner ने कितनी कितनी कैपिटल को कंट्रीब्यूट करा है, ये चीज भी उस एक रिटन एग्रीमेंट के अंदर गिवन होगी, जिसको हमने क्या बोला, partnership deed और articles of partnership, ठीक है। ओके, ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं बेटा यहाँ पर। Rules regarding operation of bank accounts, यानी कि जो भी बैंक अकाउंट्स ओपन हो रहा है, ज्वाइंट बैंक अकाउंट होगा, जैसे भी बैंक अकाउंट होगा, उसके रिगार्डिंग क्या रूल्स एप्लीकेबल होंगे वो। Ratio in which profits are to be shared, यानी कि जो भी प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट इंक्लूड लॉस आल्सो, ये भी बताता जो भी प्रॉफिट होगा, जो भी लॉस होगा बेटा किस रेशियो में शेयर्ड होगा, ये सारी चीजें पहले से डिसाइडेड होंगी। Okay, interest if any on partners capital and drawings, यानी कि जिसने भी जिस partner ने कैपिटल इंट्रोड्यूस की है उसको उस पर कितना इंटरेस्ट मिलेगा। ओके, कोई भी ड्यूरिंग द ड्राइंग्स कर रहा है तो उस पर कितनी ड्राइंग्स पर इंटरेस्ट वो पे करेगा। ओके, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का रेट भी गिवन होगा। Interest on loan by partners to the firm, यानी कि बेटा वो interest on loan by partner, यानी कि वो लोन जो किसने दिया, partner ने दिया किसको, firm को, उस पर इंटरेस्ट कितना परसेंट होगा, ये चीजें भी प्री डिसाइडेड होंगी। अगला, salaries commission etcetera payable to partner, यानी कि किसी भी partner को अलग से सैलरी मिल रही है, कोई भी कमीशन मिल रहा है, तो ये भी चीजें क्या होंगी, पहले से मेंशन्ड होंगी, ठीक है। Okay, settlement of accounts on dissolution of the firm, यानी कि जब firm का डिसोल्यूशन होगा, जब firm का वाइंडिंग अप होगा, जब firm का लिक्विडेशन होगा, वाइंडिंग अप होगा, डिसोल्यूशन होगा, तो उस टाइम पर अकाउंट्स कैसे सेटल होंगे, वो सारी चीजें भी बेटा क्या होंगी, ऑलरेडी प्री डिसाइडेड होंगी। बेटा ये थे हमारे पास क्या, ये थे हमारे पास कंटेंट्स ऑफ partnership deed. क्या था, contents of partnership deed. I hope इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई हो। ओके, तो ये सारी चीजें हमने देख ली कि कंटेंट्स ऑफ partnership deed क्या है, यानी कि उसमें क्या क्या चीजें एप्लीकेबल हैं, ओके, क्या राइट्स हैं, क्या Duties हैं, क्या लाइबिलिटीज हैं, ये सारी चीजें हमने देख ली। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि बेटा जरूरी नहीं है, it is not necessary, okay, ये जरूरी नहीं है कि हर partnership firm की एग्रीमेंट हो, यानी कि क्या हो, डीड हो, ओके, डीड के बिना भी, आ, काम चल सकता है, यानी कि जरूरी नहीं है partners के बीच में क्या हो, एग्रीमेंट हो, it is not mandatory, it is an optional, यानी कि जो एग्रीमेंट है बेटा partnership firm का वो क्या है, ऑप्शनल है, वो मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है, ओके, वॉलंटरी है, चाहो तो करा लो, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ठीक है, ऐसी काम चलता रहेगा। अब अगर partnership deed नहीं है तब क्या होगा, यानी कि partners के बीच में कोई भी रिटन एग्रीमेंट नहीं है, लिखित में एग्रीमेंट नहीं है, तब क्या चीजें होंगी, तब क्या चीजें होंगी बेटा, provisions of provisions in the absence of partnership deed, यानी कि अगर partnership deed नहीं है तो क्या एप्लीकेबल होंगे, प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे। प्रोविजंस किस किस के एप्लीकेबल होंगे, प्रोविजंस एप्लीकेबल किस चीज के प्रोविजन बेटा, Indian, Indian partnership act, Indian partnership act 1932 के क्या अप्लाई हो जाएंगे, प्रोविजंस। ओके, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, when provisions of Indian partnership act came into force, बताइए कब प्रोविजंस इंडियन partnership एक्ट के आएंगे। ओके, बताओ जल्दी से बेटा कब आएंगे, कब आएंगे, जब partnership deed नहीं होगी, यानी कि in the absence of partnership deed, यानी कि partners के बीच में जब कोई भी एग्रीमेंट नहीं होगा, तब बेटा क्या क्या चीजें होंगी, इंटरेस्ट ऑन partners कैपिटल, यानी कि जो partners ने जितनी भी कैपिटल लगाई है बेटा, partners ने जितनी भी कैपिटल इंट्रोड्यूस की है उस कैपिटल पर उनको कोई भी इंटरेस्ट अलाउड नहीं होगा। देखो ओके, यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा रब कर देता हूँ, ठीक है, ओके, ये मैं रब कर देता हूं। तो यहाँ पे बेटा देखो क्या लिखा हुआ है, no interest is allowed on capitals of the partner, यानी कि जितनी भी कैपिटल partners ने क्या की है, कंट्रीब्यूट की है, जितनी भी कैपिटल partners ने क्या की है, कंट्रीब्यूट की है, उस पर कोई भी इंटरेस्ट अलाउड नहीं होगा। कब नहीं होगा, if there is no partnership deed और partnership deed is silent, if there is no agreement between और among the partners related to interest on capital, ठीक है, तो बेटा कोई भी इंटरेस्ट उनको अलाउड नहीं होगा। ओके, ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं और क्या प्रोविजंस अप्लाई होते हैं इंडियन partnership एक्ट के। लिखा है ना, if as per partnership interest is allowed it will be paid only when there is a profit, if loss no interest will be paid. बेटा क्या है, if as per the partnership deed, अगर partnership deed है तो इंटरेस्ट क्या होगा, अलाउड होगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या होगा, allowed. It will be paid, बेटा कब पेड होगा, only when there is a profit, क्या होगा बेटा, जब प्रॉफिट होगा। If loss, अगर लॉस है, no interest will be paid. तो इसलिए बेटा ध्यान रखो, ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है बेटा दो चीजें होती हैं, आगे जाके अभी पढ़ोगे दो चीजें होती हैं, एक होता है चार्ज, एक होता है एप्रोप्रिएशन। चार्ज और एप्रोप्रिएशन। चार्ज का मतलब होता है बेटा कंपलसरी, चार्ज मींस कंपलसरी। तो बताओ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना कंपलसरी है क्या? नहीं, कंपलसरी तो बिल्कुल भी नहीं है। तो बेटा इसलिए क्या होगा वो एप्रोप्रिएशन। एप्रोप्रिएशन का मतलब होता है part of profit, appropriation means part of profit. तो बेटा जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है किसका पार्ट है वो लिखा हुआ ना प्रॉफिट का पार्ट है, यानी कि जब प्रॉफिट होगा तभी अलाउड होगी। अगर कोई लॉस है, ये लॉस है, no interest will be paid, तो इंटरेस्ट अलाउड नहीं होगी। क्लियर होगी बात?
ठीक है, अगला इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। बेटा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स की बात करते हैं। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स यानी कि partner ने firm से क्या करोगे, पैसा ड्रू करा होगा। ओके, तो बेटा जब भी आप firm से पैसा ड्रू करोगे तब आपको इंटरेस्ट देनी है, जब क्लियर क्या हो, एग्रीमेंट हो। क्या हो, क्लियर एग्रीमेंट हो, यानी कि partners के बीच में क्या हो, partnership deed हो, यानी कि एग्रीमेंट का होना जरूरी है, तभी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स क्या होगा, चार्ज होगा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स क्या होगा, चार्ज, यानी कि firm किससे लेगी, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स किससे लेगी, partner से, और वो तभी लेगी जब बेटा partnership deed में क्या होगा, गिवन होगा। लिखा हुआ है no interest will be charge on drawings made by the partner, यानी कि जो भी ड्राइंग्स partners ने ड्यूरिंग द ईयर की है उन पर उसे कोई भी, अ, इंटरेस्ट नहीं देना। और ये चीज कब नहीं देनी, जब partnership deed क्या बेटा, साइलेंट है। ओके, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारे पास इंटरेस्ट ऑन लोन, यानी कि अगर किसी partner ने, ओके, लोन क्या है, partner टू firm, लोन क्या है बेटा, कौन सा लोन होना चाहिए, partner टू firm, यानी कि ये लोन किसने दिया बेटा, partner ने। किसने लोन दिया, partner ने। तो जो भी partner ने लोन दिया है उस लोन पर उसको इंटरेस्ट मिलेगा at the rate six percent per annum. कितना मिलेगा, six percent per annum as a simple interest, six percent per annum as a simple interest. ठीक है, लिखा हुआ है इफ एनी partner, लिखा हुआ है if any partner apart from his share of capital, यानी कि कैपिटल के अलावा कोई भी partner कैपिटल के अलावा advances money to the firm as loan, यानी कि वो पैसा किसको देता है, firm को, किसके तौर पर, लोन के तौर पर, तो उस लोन पर उसको इंटरेस्ट मिलेगा। कितना परसेंट मिलेगा बेटा, छह परसेंट मिलेगा। ये छह परसेंट कब है, जब कोई एग्रीमेंट नहीं, यानी कि नो एग्रीमेंट बिटवीन और अमंग द partners, यानी कि partners के बीच में कोई भी डीड नहीं है। लिखा हुआ है ना in the absence of partnership agreement. तो बेटा ये तीन चीजें, ये तीन चीजें ध्यान रखो कब एप्लीकेबल होंगी बेटा, तीन चीजें कब provisions of Indian Partnership Act came into force, when provisions of Indian Partnership Act 1932 came into force। बेटा कब होंगे, when there is no agreement, when there is no partnership deed और partnership deed is silent। तो बेटा तीन चीजें क्या होंगी, interest on capital not allowed, interest on capital not allowed, interest on drawings not charge, interest on drawings not charge, interest on loan, interest on loan। और ये कौन सा लोन है बेटा, partner टू firm, कौन सा लोन है, partner टू firm, और इस पे इंटरेस्ट कितना होगा बेटा, छह percent per annum as a simple interest. ठीक है, तो बेटा ये पॉइंट्स है हमारे रिलेटेड टू partnership deed. तो आई होप आपको partnership deed का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होगा होगा कि partnership deed का मीनिंग क्या है, उसके कंटेंट्स क्या है, और अगर partnership deed नहीं है तो बेटा क्या एप्लीकेबल होगा, क्या प्रोविजंस लगेंगे और क्या-क्या चीजें अलाउड करनी है और क्या चीजें अलाउड नहीं करनी। अब बेटा अब यहां पर आ जाता है, अब बताओ मैंने सैलरी और commission की भी बात कर लेते, चलो सैलरी और commission, बताओ कोई एग्रीमेंट नहीं है तो क्या बेटा सैलरी और commission अलाउड किया जाएगा partner को? नो बेटा, कुछ नहीं प्रोवाइड किया जाएगा। सिर्फ क्या होगा, इंटरेस्ट ऑन लोन होगा, कितना, कितना परसेंट, छह percent per annum, interest on drawings नहीं होगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी नहीं होगा, सैलरी commission भी नहीं होगा। हाँ एक चीज होगी सर, profit sharing क्या होगा बेटा, जब कोई एग्रीमेंट नहीं है तो profit sharing क्या होगी, इक्वल। Profit sharing क्या होगी, इक्वल होगी, यानी कि partners के बीच में क्या होगा बेटा, इक्वल profit sharing ratio होगा। ओके, इतनी बात बेटा सभी स्टूडेंट्स को क्लियर हो गई। ठीक है, लिखा मैंने सैलरी और commission में no partner is entitled to salary और commission from the firm unless the partnership deed provides for it. Okay, ये भी क्लियर हो गया।
Profit sharing क्या आ गया? The partner shall share the profits of the firm equally irrespective of the capital contribution. Okay, जितना भी कैपिटल कंट्रीब्यूट मर्जी चाहे आप कर लो, अगर कोई एग्रीमेंट नहीं है बेटा तो उस पर आपको कैपिटल के अकॉर्डिंग आपको प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा। किसके अकॉर्डिंग होगा बेटा? इक्वल रेशियो। क्या होगा? इक्वल रेशियो। लिखा है ना, इररिस्पेक्टिव ऑफ कैपिटल कंट्रीब्यूशन, यानी कि उनकी कैपिटल कंट्रीब्यूशन को छोड़ देंगे। हमें क्या करना है? प्रॉफिट और लॉस को कैसे बांटना है? इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है। So this is all about partnership deed. I hope students आपको ये टॉपिक भी अच्छे से क्लियर हो चुका हो। तो बेटा दो टॉपिक हमने पढ़ लिए, इंट्रोडक्शन में यानी कि meaning of partnership और दूसरा meaning of partnership deed और उसके कंटेंट्स, और आ, अगर एब्सेंट होगी बेटा किसकी, partnership deed की, तो क्या क्या प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे। सो नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ लेकर आएंगे बेटा। जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और एक और चीज स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारे कोर्स ज्वाइन करना है तो yasir ali classes का मोबाइल एप्लीकेशन बेटा आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। ओके, जो आईफोन यूजर हैं वो भी बेटा डाउनलोड कर सकते हैं, उनको क्लास प्लस का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा and O R G code Y A S I R. Okay, तो बेटा यहां पर हम सारे कोर्सेज की आपको प्रिपरेशन कराते हैं। यहां पर हमारे नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं कॉमर्स ह्यूमैनिटीज के, ओके, और अदर एंट्रेंस के बेटा हमारे, अ, कोर्सेज भी शुरू हो रहे हैं। ओके, नीचे टिकर में नंबर दे रखा है, आप वहां पर क्वेरी ले सकते हैं। Thank you students, thank you very much.